जय हिंद दोस्तों, टेक इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप यदि अपना WhatsApp status किसी रिश्तेदार, दोस्त आदि को नहीं दिखाना चाहते हैं तो क्या करें। साथ ही यदि आप अपना Last Seen तथा आप जो ऑनलाइन है अगर किसी दूसरे को नहीं बताना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या setting करें ताकि आप किसी को ऑनलाइन और अपना Last Seen न दिखा पाए। तो दोस्तों आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल टेक इश्क सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक करें, साथ ही कमेंट करना ना भूलें और इसे दोस्तों के साथ शेयर भी अवश्य करें। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको WhatsApp ओपन कर लेना है। WhatsApp ओपन करने के बाद में आप देखते हैं कि आपके सामने ऊपर WhatsApp लिखा हुआ आता है, चैट आता है, status आता है, कॉल्स आती है और इसके ऊपर हम देखते हैं तो हमारे सामने कैमरे का साइन आता है, एक सर्च बार आता है और एक थ्री लाइन्स आती हैं। तो मैं थ्री लाइन्स पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद में दोस्तों मेरे सामने कई ऑप्शन खुलकर आ जाते हैं, जैसे new group, new broadcast, link device, start messages, payment, setting. तो दोस्तों मैं setting पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद में दोस्तों ऊपर मेरा अकाउंट का चिन्ह आ जाता है, नीचे लिखा हुआ आता है अकाउंट, प्राइवेसी, चैट, नोटिफिकेशन आदि। तो मैं प्राइवेसी पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद में दोस्तों मैं देखता हूँ कि मेरे सामने कई ऑप्शन आते हैं, जैसे ऊपर ही ऊपर आता है who can who can see my personal info, कि कौन कौन मेरी पर्सनल इंफॉर्मेशन देख सकता है। जैसे Last Seen एंड ऑनलाइन पर मैंने नबडी कर रखा है, जिससे मेरा कोई भी नहीं देख पाए। यदि आप भी इस, इस तरह की setting करना चाहते हैं तो इसे ध्यान से देखें। अब दोस्तों इसमें दिखा रहा है कि who can see my last seen, कि आपका Last Seen, कि आपने लास्ट बार WhatsApp कब चलाया था, यह कौन कौन देख सकता है। तो इसके लिए आपके सामने कई ऑप्शन आते हैं, जैसे एवरीवन। यदि आप एवरीवन पे क्लिक करेंगे तो आपका Last Seen सभी देखेंगे। माई कॉन्टैक्ट, माई कॉन्टैक्ट जो, जो आपके कॉन्टैक्ट्स में है वो आपका Last Seen देख पाएंगे। माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट, जिन इन इसमें आप कुछ व्यक्तियों को अलग कर सकते हैं जिन पे आप टिक करेंगे, जैसे इस पे, इस पे, इस पे, तो ये और फिर आप इस ये कर देते हैं तो ये लोग आपका Last Seen नहीं देख पाएंगे और सभी आपका Last Seen देख पाएंगे। मैं फिर से इस पे क्लिक करता हूँ और मैं नबडी पे क्लिक कर देता हूँ, जिससे मेरा Last Seen कोई भी व्यक्ति नहीं देख पाएगा। साथ ही who can see when I am online, कि आप जब ऑनलाइन हो तो यह किन किन लोगों को पता रहे। तो दोस्तों हमारे सामने आता है एवरीवन। एवरीवन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप जब ऑनलाइन होंगे तो वो आप वो सबको पता चल जाएगा। और सेम एज Last Seen पर आप क्लिक कर देते हैं तो आपके Last Seen के तरह यह भी हो जाएगा, जिसमें आपका Last Seen कोई भी नहीं देख पाएगा। आप यहाँ से इस तीर के साइन से बैक चले जाते हैं तो और यह setting आपकी हो जाती है। यहीं से आप अपने Profile Photo की कौन-कौन देख सकता है, everyone, my contact, my contact except nobody, nobody पर क्लिक कर देंगे तो आपकी Profile Photo कोई भी नहीं देख पाएगा। फिर इस पर क्लिक करता हूँ इसके बाद about में आपने क्या लिखा हुआ है वो कौन कौन देख सकता है, everyone, my contact, my con, तो मैंने माई कॉन्टैक्ट्स कर रखा है। आप अपने हिसाब से कुछ भी चेंज कर सकते हैं। Status कि आपका WhatsApp status कौन कौन देख सकता है। इसके लिए दोस्तों मैंने ओनली शेयर विथ की पे टिक कर रखा है, जिनमें कुछ लोग ही मेरा WhatsApp status देख सकते हैं। यदि आप कुछ लोगों को नहीं दिखाना चाहते हैं तो आप इस साइन पर क्लिक करें, जिससे आप जिन जिन को नहीं दिखाना चाहते हैं उन पर टिक कर दीजिए। तो मैं दोस्तों मैं इन लोगों को मेरा WhatsApp status नहीं दिखाना चाहता हूं तो मैंने उन पर टिक कर दिया। फिर मैं राइट के निशान पर क्लिक कर देता हूं, जिससे यह setting मेरी हो जाती है। अब नेक्स्ट टाइम मैं यदि status लगाऊंगा तो इन चार लोगों के पास मेरा WhatsApp status नहीं जाएगा और अन्य मेरे सभी फ्रेंड्स उस WhatsApp status को आराम से देख पाएंगे। फिर मैं यहाँ से बैक चला जाता हूँ और बैक आ जाता हूँ, बैक आ जाता हूँ। तो दोस्तों अब मैं जो भी नया status लगाऊंगा वह अन्य व्यक्ति नहीं देख पाएंगे जिनको मैंने सेलेक्ट किया है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।